पुलिस की बड़ी सफलता चार घंटे के अंदर एक लाख रुपए लूट के तीन आ रुपी पुलिस ने पकड़ने में काम्याभी पाई पुलिस कप्तान ने गोविनगार की पुलिस की इस सफलता पर पांच जार रुपए इनाम की घोशना की जो पुलिस विभाग के लिए एक बड़ी चीज मानी जाती है गोविनगार पुलिस ने महिला के साथ एक लाख रुपए लूट के तीन आ रुपी सुचना मिलने के चार घंटे के अंदर ही गरत तार करने में पाई सफलता पुशताच में इनसे पुलिस ने चार जनवरी की लूट का भी खुलासा किया पुलिस कप्तान ने गोविनगार पुलिस की इस काम्याबी पर पांच हजार रुपए इनाम की घोशना की है इन तीनों आरोपी ने सुईकार किया है इसके पूर उन्होंने बीस हजार रुपए की भी लूट की थी गोविनगार पुलिस को महिला ने आकर बताया आज की बात है वह बैंक गई थी पैसा निकालने बैंक से उसने एक लाक रुपए निकाले और अपने घर की और चल दी रास्ते में तीन लोगों ने उससे पैसे छीन लिये और मौके से फरार हो गए इस बात की जानकारी ही जैसे ही गोविनगार पुलिस को हुई गोविनगार थाने के टी आई शिवा अगरवाल ने ततकाल ही अपनी टीम को सक्री किया मुख्मिर का जाल बिछाया चन्द घंटे के अंदर तीनों आरोपियों को पकड़ने में सफलता पाई पुलिस को सक्था ये आदतन अप्रादी हैं पुलिस ने उनसे कडाई से फूर्ष नाज की नतीजे के रूप में तीनों आरोपी जल्दी तूट गए उन्होंने एक और लूट को सुईकारा वह लूट 20,000 रुपए की थी रीवा पुलिस कप्तान नवनीद भसी ने गोविंगर पुलिस की इस काम्याबी पर 5000 रुपए इनाम की घोशना की है जो पुलिस विवागत में एक बड़ी बात मानी जाती है हम आपको बता दें दरसल मामला क्या थे रामबाई साकेत पती फूल चन साकेत उम्र 26 साल 56 साल वाट आठ गोविंगर की निवासी है एलाबाद स्टेट बैंक से एक लाग रुपए निकाल कर अपने घर की और जा रही थे तब ही पीछे से नीले कलर की स्प्लेंडर मोटर साइकल से तीन लोग आए और उनका बैट चीन कर भाग गए पुलिस ने ततली मुख्विर को सक्री किया पुलिस की गिरप्त में लकी उर्ट टिंकू सिंग पिता पुस्पेन सिंग उम्र 27 साल जमुना टोला ललिपूर थाना रोहित चतुरवेदी पिता रमाकान चतुरवेदी उम्र 28 साल अजमाईन थाना ताला मोहित कोल पिता संकर कोल उम्र 21 साल कुलार बस्ती थाना ताला तीनो आरोपी जो की थाना ताला के अंतरगत रहने वाले थे पकड़ने में काम्याबी पाई पुलिस ने इन से पूश्टाच करने पर इनकी निशान देही पर एक लाख रुपए बरामत किये हैं और इनके पास से लूट में इस्तमाल होने वाली नीले कलर की मोटर साइकल भी बरामत किये जिसकी पुलिस कीमत 50,000 रुपए मानकर चल रही है पुलिस नाच में इन्होंने चार जनवरी की लूट का भी खुलासा किया है माना है कि हमने चार जनवरी को लूट की थी चार जनवरी को गोविं कर थाने में एक शिकायत दर्ज हुई थी राम सीरुमनिक पांडे, पितार नाम रिंजन पांडे, उम्र 75 साल, बासा मोहरिया के द्वारा उनका कहना था वो साइकल से पैसे निकाल कर साइकल के हैंडिल में पैसे को कपड़े से बान कर जा रहे थे तब ही उनके पैसे भी इन लोगों ने लूट लिये थे पुलिस अब इन से वो पैसे भी बरामत करने का प्रयास कर रही है लोट के तीनो आरोपियों ने भी इस घटना को करने का सुईकार कर लिया है पूरे मामले को लेकर रिवा के पुलिस कप्तान ने पुलिस कंट्रोल रूम में पत्रकारों को जानकारी देते हुए क्या कुछ बताया आप भी सुनिये उन्होंने रिकवर किया उन आरोपियों से पुस्ताज की गई तो उन्होंने दिनांक चार जनवरी को भी एक बी सेयर के लूट स्विकार किया वो राशी भी रिकवर करने का प्रयास किया रहा है और इस प्रकार इस टीम ने बहुत ही अच्छा काम किया है पुरी गोविंदग काल ने कहाँ जाए प्रक्षू गार्पीस पाता मिता है ऊच्छो उन्होंने बहुत ही उन्होंने बहुत है वहाँ झास Yesona